हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। स्वागत है आपका अपने चैनल cook with ANISHA में। मैं हूं आपकी दोस्त एंड होस्ट अनीशा। तो फ्रेंड्स, बारिश के मौसम में हमें चटपटा खाने का मन करता है, लेकिन बाहर का खाना बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए। तो आज मैं घर पे ही एक ऐसी रेसिपी बना के तैयार करूँगी जो बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी बन के तैयार होगा। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें। मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, तो ताकि मैं जो भी वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो इस रेसिपी के लिए यहाँ पे एक कप मैंने ले लिया है गेहूं का आटा और इसी के साथ एक कप यहाँ पे मैं ले रही हूँ मैदा। आप चाहें तो इस रेसिपी को केवल आटा या केवल मैदा से बना के तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो कप दोनों मिला के ले लिया है। तो दो कप आटा लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे आधे चम्मच अजवाइन। तो अजवाइन को इस तरह से क्रश करके हमेशा डालना चाहिए। और इसमें हम डाल देंगे स्वादानुसार नमक। और अब इसमें मैं डाल दूंगी वन फोर्थ कप घी। तो यहाँ पे घी को मैंने मेल्ट करके डाला है, आप घी के जगह पे ऑयल भी डाल सकते हैं। तो दो कप आटा या मैदा के लिए वन फोर्थ कप घी या जो रिफाइन है या ऑयल है वो परफेक्ट नाप होता है। तो इस बात का आप ध्यान रखिए। जो हमारा माप है ना वो आप घर के किसी भी कटोरी कप को सेट करके ले सकते हैं, लेकिन इसी रेशियो में होना चाहिए। इससे आपका नाश्ता जो है बहुत ही अच्छा बनेगा। तो इस तरह से देखिए मैंने अच्छे से इसमें मोयन लगा लिया है और अब ये मुट्ठी बंधने लगा है। इसका मतलब ये अच्छी तरह से मोयन लग के हमारा जो आटा है वो तैयार हो चुका है। तो अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे। तो पानी एक बार में बिल्कुल नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते जाइए और इसका हमें आटा लगा लेना है। तो सख्त आटा हमें लगाना है इसका, बिल्कुल जो ढीला आटा होता है वो नहीं लगाना है, एकदम सख्त सा और एकदम सॉफ्ट डो लगा, लगाना है हमें, जिससे कि अच्छे से जब आप इसको मसलेंगे ना तो अच्छी तरह से ये सॉफ्ट हो जाए। तो इस तरह से देखिए हमें एक से डेढ़ मिनट के लिए इसको अच्छे से मसल लेना है, जिससे आटा बहुत ही ज़्यादा अच्छा बने। जितना अच्छा आपका आटा बनेगा उतना ही टेस्टी आपका ये नाश्ता बनके तैयार होगा। तो इस तरह से देखिए हमारा जो आटा है वो बिल्कुल परफेक्ट लग के तैयार हो चुका है। तो अब इसको हमें ढक के छोड़ देना है रेस्ट के लिए। तो जब तक आटा रेस्ट करता है हम आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। इसके लिए यहाँ पे एक कप मैंने ले लिया है सत्तू, जो भुने चने का सत्तू होता है वो यहाँ पे मैंने लिया है। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है ये। तो यहाँ पे मैंने सत्तू ले लिया है। इसमें हम डाल देंगे आधी चम्मच कलौंजी। तो कलौंजी को भी हमें इसी तरह से हाथों से रब करके डालना होता है। और आधी चम्मच यहाँ पे मैं डाल रही हूँ रब करके अजवाइन। तो अजवाइन और कलौंजी से सत्तू का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसमें मैंने डाल दिया स्वादानुसार नमक। अब यहाँ पे चार पाँच कली लहसुन के मैंने बारीक चॉप करके डाल दिया है इसमें।
एक हरी मिर्च मैंने बारीक चॉप करके डाल दिया है और इसी के साथ एक मीडियम साइज़ का प्याज जो है वो भी मैंने बारीक चॉप करके इसमें डाल दिया है। तो ये याद रखिए कि जो भी आप इसमें डाल रहे हैं ना, बहुत ही ज़्यादा फाइन चॉप होना चाहिए, बड़े टुकड़ों में बिल्कुल ना डालें। अब यहाँ पे आधे नींबू का रस मैं डाल रही हूँ, तो आप कितना खट्टा पसंद करते हैं ये आप पे डिपेंड करता है, तो उतना नींबू का रस आप इसमें डाल सकते हैं। और इसी के साथ इसमें मैं डाल रही हूँ जो अचार का मसाला होता है ना, वो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ। इससे इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग आता है। अगर आप अचार का मसाला नहीं डाल रहे हैं तो खटाई थोड़ा सा और ज़्यादा बढ़ा दीजिए, या अमचूर का पाउडर भी इसके जगह पे डाल सकते हैं। और इसमें आधी चम्मच मैंने डाल दी थी सरसों के का तेल। सरसों के तेल से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और अब इसको हमें अच्छे से अपने हाथों से इस तरह से रब करते हुए जो है मिक्स करना है। जितना आप इसको रब करते हुए मिक्स करेंगे ना, उतना ही हर चीज़ का स्वाद जो है वो सत्तू में अच्छी तरह से मिक्स हो जाता है। अब इसमें हम डाल देंगे ढेर सारे धनिया के पत्ते। तो यहाँ पे मैंने धनिया के पत्ते भी डाल दिए हैं और अच्छे से इसको हमें इस तरह से मिक्स करके तैयार कर लेना है। तो ये देखिए हमारा स्टफिंग जो है वो बिल्कुल तैयार हो गया है। यहाँ पे मैंने पानी नहीं डाला है इसमें ताकि ये ख़राब ना हो। तो अब हम जो आटा है उसको ले लेंगे और आटा भी हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। तो एक बार फिर से हमें आटे को अच्छी तरह से इस तरह से मसल के तैयार कर लेना है। तो अच्छे से मैं इसको एक बार मिक्स कर लेती हूँ बढ़िया से। तो चलिए ये हमारा आटा जो है वो तैयार हो चुका है। अब इसके हमें लोई तोड़ लेने हैं। तो इसके बहुत बड़े बड़े लोई नहीं तोड़ने हैं हमें, मीडियम साइज़ के, ना बहुत छोटा ना बहुत बड़ा, पूरी से थोड़ा सा बड़ा, रोटी के जितना जितना रोटी नॉर्मली हम बनाते हैं ना उतना ही बड़ा बड़ा हमें इसका लोई तोड़ के रख लेना है। तो एक बार में आपसे जितना हो उतना बनाना है, इतना आप तोड़ के आराम से रख सकते हैं। तो यहाँ पे एक लोई हम इस तरह से लेंगे और उसको हमें इस तरह से कटोरी का शेप दे देना है। ये देखिए इस तरह से हमें इसको अच्छे से कटोरी की तरह बना लेना है। और अब इसमें हम डाल देंगे जो हमने सत्तू तैयार करके रखा था उसको डाल देना है और अच्छे से इसको दबाते हुए और इसको हमें बंद कर लेना है। तो ये देखिए इस तरह से हम इसको दबाते हुए अच्छे से बंद करेंगे जिससे कि कहीं से भी ये खुले नहीं। तो अच्छे से इसको बंद करके इस तरह से, तो मैं जो है बहुत सारे लोग ऊपर का जो होता है वो हटा देते हैं, मैं इसी में इसको सेट कर देती हूँ। ये देखिए ये अच्छी तरह से इसी में सेट हो जाता है और इस तरह से हल्के हाथों से हमें इसे फैला देना है जिससे कि अच्छे से ये जो है पतला भी हो जाए और अच्छी तरह से सत्तू हर जगह फैल जाए। इसी तरह से मैं दूसरा भी आपको दिखा देती हूँ। तो सेम इसी तरह हमें इसको कटोरी का शेप दे देना है और इसमें सत्तू भर देना है अच्छे से। और अच्छे से भरने के बाद इसको हमें इस तरह से बंद कर देना है। और बंद करने के बाद इसको अच्छी तरह से हमें चारों तरफ से सील करते हुए कहीं से ये फटे नहीं और अच्छे से इसको हमें जो है बना के तैयार कर लेना है। तो इसी तरह से हम सारे नाश्ते को बना के यहाँ पे तैयार कर लेंगे और ये देखिए इस तरह से हमें फ्लैट कर देना है। इस तरह से आप हथेली से भी कर सकते हैं, इसको बेलने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, हाथों से ही ये अच्छे से इस तरह से फ्लैट हो जाता है। तो चलिए यहाँ पे सारे मैंने बना के तैयार कर लिए हैं। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पे मैंने ऑयल चढ़ा लिया है और ऑयल को हल्का गर्म होने देना है हमें। तो इस रेसिपी को हमें लो फ्लेम पर ही अभी बनाना है, फ्लेम को हाई बिल्कुल नहीं करना है। और ये देखिए जब आप इसमें डालेंगे ना तो बस हल्का हल्का सा साइड से बबल्स आना चाहिए, बस इतना ही गर्म ऑयल में हमें डालना है। ज़्यादा गर्म ऑयल में आप डाल देंगे तो नाश्ता बिल्कुल अच्छा नहीं बनेगा, अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो ये देखिए इस तरह से हमने डाल दिया है। धीरे धीरे आप देखेंगे इसमें बबल्स आने लगे हैं। तो तुरंत इसको नहीं पलटना है, जब ये हल्का हल्का फूलने लगे तब इसको हमें पलट लेना है। तो एक बार में जितना आएगा उतना आप कढ़ाई में डाल लीजिए। और अब इसको देखिए मैं हल्का हल्का इसको जो फूलने लगा ना तो फिर मैं इसको पलट दूंगी। तो अभी इसे हमें low flame, low to medium flame पर ही पकाना है, जब तक कि ये अच्छी तरह से पक ना जाए अंदर से और बाहर से भी। तो अभी ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बन के हमारा जो नाश्ता है वो तैयार होगा। आप धीरे धीरे देख सकते हैं सारे जो हमारे कचौरी हैं वो बहुत ही अच्छी तरह से फूल रहे हैं, एकदम फूल के गुब्बारे की तरह ये आराम से फूल के तैयार हो रहे हैं। तो इसी तरह से हमें पलटते हुए दोनों साइड से इसको पकाना है। तो बीच-बीच में इसको ज़रूर से पलटते रहिए। और ये देखिए इतना ये फूल गया है कि ये फट रहा है बीच से। तो इसी तरह से हमें इसको पलटते हुए दोनों साइड से पका लेना है। और धीरे-धीरे आप देखेंगे कि इसका जो कलर है वो भी चेंज होता जाता है। तो सेम इसी प्रोसेस से आपको पकाना है। और फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो ये देखिए इसका कलर एकदम चेंज हो चुका है। तो अब थोड़ा सा मैंने फ्लेम को हाई कर दिया है ताकि इसमें एक अच्छा सा गोल्डन सा कलर आ सके। तो शुरू में आपको लो टू मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है, बाद में जब ये अच्छे से पक जाए तो थोड़ा सा फ्लेम को हाई कर दीजिए, जिससे कि इसका कलर बहुत अच्छा आ जाता है। तो अब इसको हम निकाल लेंगे। बहुत ही अच्छा आप देख सकते हैं ये फूल के तैयार हो चुका है। देखने से ही आपको लग रहा होगा कि ये बहुत ही खास्ता बन के तैयार हुआ है। तो इस तरह से एक बैच का मैंने बना के तैयार कर लिया है। सेम इसी तरह हमें दूसरे बैच का भी डाल देना है और इसको भी उसी तरह से हमें दोनों साइड से लो फ्लेम पे पलटते हुए, ये देखिए ये वाला भी बहुत ही अच्छे से एकदम से फूल के तैयार हुआ है। बहुत ही अच्छे से जैसा मैंने आपको बताया है इस आ, सब सारे स्टेप आप फॉलो करेंगे तो बहुत ही अच्छा आपका ये कचौड़ी बनके घर पे ही बहुत ही टेस्टी तैयार हो जाता है। तो ये देखिए इसको भी हमें दोनों साइड से अच्छे से पका लेना है पलटते हुए, और दो जो हमने बीच में इसको फ्लेम को हाई कर देना है लास्ट में। और इसका कलर देखिए बहुत ही अच्छा आ गया है, इसको भी हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पे सारे नाश्ते को मैंने निकाल लिया है एक प्लेट में। आप देख सकते हैं बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार हुआ है ये।
तो इसी तरह से यहाँ पे मैं इसको एक प्लेट में लगा रही हूँ। मैं इसको सर्व कर रही हूँ आलू टमाटर की सब्ज़ी के साथ। आपको जो भी चटनी के साथ सर्व करना है तो आप उसके साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है ये। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। अगर आपको मेरी मेहनत, मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नए रेसिपी के साथ, किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए thank you for watching my video. जय माता दी, बाय बाय।